Corona काल संकट के बीच साहित्य प्रेमी इस बार पुस्तकों के कुंभ में डुबकी नहीं लगा पाएंगे। कोविड 19 की काली छाया से साहित्य जगत भी अछूता नहीं रहा। यही वजह है कि प्रगति मैदान में हर साल लगने वाला Delhi पुस्तक मेला भी इस बार आयोजित नहीं होगा। भारतीय प्रकाशक संघ ने मेले के आयोजन को लेकर सीधे तौर पर हाथ खड़े कर दिए हैं। गौरतलब है कि एफआईपी और भारतीय व्यापार संवर्धन संगठन आईटीपीओ के संयुक्त तत्वाधान में सन उन्नीस से प्रगति मैदान में हर साल पुस्तक मेले का आयोजन किया जाता है। अगस्त माह के अंतिम या सितंबर माह के प्रथम सप्ताह में लगने वाला यह मेला 2018 तक नौ दिवसीय था और जबकि 2019 में इसे पाँच दिवसीय कर दिया गया था। Corona संक्रमण के चलते इस साल पहली बार यह पुस्तक मेला नहीं लगने का निर्णय लिया गया है। हाल ही में एचआईपी की कार्यकारिणी के सदस्यों ने मेला आयोजन को लेकर वर्चुअल बैठक की। बैठक में सामने आया कि स्कूल, कॉलेज सहित सभी शिक्षण संस्थान अभी बंद चल रहे हैं। ज्यादातर साहित्यिक गतिविधियां भी नहीं हो पा रही। ऐसे में प्रकाशक भी मेले में भाग लेने के इच्छुक नहीं हैं। पुस्तक प्रेमियों के भी मेले में आने को लेकर संदेह है। सबसे बड़ा भय यही है कि अगर कोई समस्या उत्पन्न हो गई तो जवाब देना मुश्किल हो जाएगा। इस सारी चर्चाओं के बाद यही तय किया गया है कि इस साल पुस्तक मेले का आयोजन रद्द कर दिया जाए। प्रकाशकों को इस आशय की सूचना दे दी गई है। हालांकि एफआईपी ने सहभागीदार के रूप में आईटीपीओ को यह निर्णय से अवगत नहीं कराया है, लेकिन यह तय है कि अगर आईटीपीओ की ओर से मेला आयोजन का कोई अनुरोध आता भी है तो उसे स्वीकार नहीं किया जाएगा।
अगर आप ये Video YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये Video देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।